सब्सक्राइब कीजिए सिंपल एंड इजी क्लासेस को और स्टडी से जुड़ी अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाइए।
Hello viewers, welcome to simple and easy classes. आज की वीडियो रोहिलखंड विश्वविद्यालय के सभी कोर्सेज़ के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही खास होने वाली है, चाहे वो स्नातक के किसी भी कोर्स के स्टूडेंट्स हों, चाहे वो परा स्नातक के किसी भी कोर्स के स्टूडेंट्स हों। आपको बता दें कि जो स्नातक और परा स्नातक के फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स थे उनको प्रमोट किया जा रहा है और सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर के एग्ज़ाम्स करवाए जा रहे हैं। इसी के साथ ही सभी स्टूडेंट्स को इंतज़ार है कि हमारे एग्ज़ाम्स के बाद हमारा रिज़ल्ट कब जारी किया जाएगा। तो आपको बता दें कि स्नातक परा स्नातक के फर्स्ट ईयर का रिज़ल्ट कितनी तारीख को की, जारी किया जा सकता है, इसके बारे में भी जानकारी दी जा चुकी है। इसके अलावा आपका सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर और यहाँ पर परा स्नातक सेकेंड ईयर का जो रिज़ल्ट है वो कब तक जारी किया जाएगा, इसके लिए भी डेट दी जा चुकी है। इसके अलावा आपका नया सत्र कब से स्टार्ट किया जाएगा, इसके बारे में भी जानकारी दी जा चुकी है, तो उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। इसके अलावा हम रोहिलखंड विश्वविद्यालय की पल पल की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचाने की पूरी कोशिश करते रहते हैं। इसीलिए अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए, जिससे आपके एग्ज़ाम से या आपके प्रमोशन से, आपके रिजल्ट से जुड़ी जो भी अपडेट आती है आपको तुरंत हमारे वीडियो के माध्यम से बता दिया जाएगा। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ देख ही सकते हैं कि अगली कक्षा में जल्द प्रोन्नत होंगे 1.78 लाख छात्र। तो यहाँ पर जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं लगभग लगभग उसमें अपरा स्नातक और स्नातक दोनों को मिलाकर 1.78 लाख छात्र हैं जिनको जल्द ही प्रमोट कर दिया जाएगा और उसकी डेट भी यहाँ बता दी गई है। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि स्नातक परास्नातक प्रथम वर्ष के छात्रों का परिणाम जल्द जारी होगा। एमजेपी रोहिलखंड विश्वविद्यालय ने छात्रों को अगली कक्षा में प्रोन्नत कर परिणाम जारी करने की तैयारी शुरू कर दी है। स्नातक व परास्नातक में कुल मिलाकर 1.78 छात्र प्रोन्नत होंगे। परिणाम जुलाई के अंत तक जारी हो सकता है। तो जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं कि आपका परिणाम जुलाई के अंत तक जारी कर दिया जाएगा, जिसकी जो डेट बताई गई है वो 31 जुलाई बताई गई है। 31 जुलाई तक आपका रिजल्ट पूरी तरह से जारी कर दिया जाएगा। कुलपति ने इस संबंध के निर्देश जारी कर दिए हैं, जिसके बाद परीक्षा विभाग ने तैयारियां भी शुरू कर दी हैं। इसके अलावा हम बात करेंगे कि यहाँ पर फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स की या सेकेंड ईयर के स्टूडेंट की, तो आपका रिज़ल्ट कब जारी किया जाएगा। तो आप यहाँ देख लीजिए कि यहाँ द्वितीय व अंतिम वर्ष के छात्रों का परिणाम 31 अगस्त तक जारी कर दिया जाएगा। आपके जो एग्ज़ाम्स हैं वो लगभग शायद 13 या 14 अगस्त तक चल रहे हैं और उसके बाद आपका रिज़ल्ट 31 अगस्त तक जारी कर दिया जाएगा। और यहाँ पर कितने कितने छात्र हैं ये दिए गए हैं कि बीए में इतने छात्र हैं, बीकॉम में इतने छात्र हैं, बीएससी में इतने छात्र हैं, एमए में इतने छात्र हैं।
और हम बात करेंगे कि जो परीक्षा फॉर्म थे, जो भी आपके परीक्षा फॉर्म थे उसको अब वो जमा करने के लिए मना कर दिया गया था कल। मतलब जो फॉर्म आ चुके थे ऑलरेडी और उनकी अब डेट निकल चुकी है, उन्हें विश्वविद्यालय ने जमा करने से मना कर दिया है, जिस वजह से रोहिलखंड विश्वविद्यालय में हलचल मची हुई है। तो हो सकता है कि इसकी डेट बढ़ाई जाए, तो जैसे ही इसके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन आती है आपको बता दिया जाएगा। अगर आपको इन्फॉर्मेशन यूज़फुल लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। Thanks for watching this video.